दोस्तों, अगर आपको अपना सिग्नेचर वाला नया आधार कार्ड डाउनलोड करना है तो सभी लोगों का सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो गया है। अगर आपको भी अपना सिग्नेचर करा हुआ आधार कार्ड डाउनलोड करना है, नया वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, सिग्नेचर वाला आधार कार्ड ही अब हर जगह मान्य होगा, हर जगह आपका चलने वाला है। पुराना वाला जो आधार कार्ड है वो आपका बंद हो जाएगा, सिर्फ यही वाला नया वाला सिग्नेचर वाला आधार कार्ड आपका चलने वाला है। तो दोस्तों, आपको किस तरीके से अपना नया वाला सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूं किस तरीके से आप सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ी भी इंटरेस्टिंग लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। Mr TechEr चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बराबर में बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आप अपना नया वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप ये मोबाइल या लैपटॉप से ही घर बैठे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में आना है। यहाँ पर सर्च बार में आपको लिखना है एस एस यू पी। जैसे ही आप ये लिखकर सर्च करेंगे, फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर आपको एक लिंक देखने को मिलेगा सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल का, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आधार कार्ड के ऑफिशियल पोर्टल पर आप आ गए हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिल रहा है। तो आपको क्या काम करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड आधार। इसी ऑप्शन से आप अपना नया वाला आधार डाउनलोड कर सकते हैं। इसी ऑप्शन से आपको सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या काम करना है, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन दिए गए हैं जिससे आप अपना नया वाला सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको क्या क्या लगाना है, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले नंबर पर आपको, अगर आपके पास आधार नंबर है, आपको आधार नंबर याद है, तो यहाँ पर आप आधार नंबर डालकर भी अपना नया वाला सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपके पास इनरोलमेंट आईडी नंबर है तो यहाँ पर आप इनरोलमेंट आईडी नंबर सेलेक्ट करना होगा। अगर आपके पास वर्चुअल आईडी नंबर है तो आपको वर्चुअल आईडी नंबर सेलेक्ट करना होगा। तो अभी हम आधार नंबर डालकर जो है अपने नए वाले आधार कार्ड को डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है आधार नंबर वाला। उसके बाद इस बॉक्स में आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। ये वाला captcha code same to same आपको इस बॉक्स में लिखना है। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी के बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप सेंड ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे, आपके आधार कार्ड पर जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। तो ओटीपी आ चुका है।
ओटीपी को हम डाल देते हैं। ओटीपी दोस्तों इस बॉक्स में डाल दिया है। अब आपको गलती से भी इस वाले बॉक्स पर टिक नहीं करना है, वरना आपका आधार कार्ड मास्क वाला डाउनलोड हो जाएगा, जिसमें आपको लास्ट के फोर डिजिट आधार कार्ड के देखने को मिलेंगे, बाकी आपका ब्लर हो जाएगा या फिर क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या काम करना है, इस पर गलती से भी क्लिक नहीं करना है। डायरेक्ट आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर थोड़ी देर लोडिंग चलेगी। लोडिंग चलने के बाद आपका सिग्नेचर वाला और आपका नया वाला आधार कार्ड यहाँ पर आप देख पा रहे हैं डाउनलोड हो चुका है। ऊपर डाउनलोड हो चुकी है फाइल। उसके बाद यहाँ पर लिख के भी आ रहा है कि आपका आधार कार्ड जो है नया वाला डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर लिखा है congratulation your Aadhaar card has been successfully downloaded, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ जो है टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलेंगी, कुछ नोट देखने को मिलेगा। तो वो क्या है वो सब कुछ स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैंने अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर लिया है। आधार कार्ड डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर मैं अपनी डाउनलोड हिस्ट्री में जाऊँगा, मैं अपने आधार कार्ड को ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है, ठीक है। आप देखेंगे आपका आधार कार्ड भी इस तरीके से आ रहा है। अगर ओपन नहीं हो रहा है आपका आधार कार्ड तो आपको किस तरीके से कौन सा पासवर्ड डालना होगा वो मैं आपको बताता हूं। जैसे कि मान लीजिए मेरा नाम मोहम्मद मोहसिन है और मेरी डेट ऑफ बर्थ जो है लास्ट की ईयर है उन्नीस सौ छियानवे। तो आपका अपना शुरू का नाम डालना है कैपिटल में, जो भी आपका नाम होगा। जैसे कि मान लीजिए मेरा नाम मोहम्मद मोहसिन है तो मैं अपना शुरू का कैपिटल में मोहम्मद डालूंगा, M O H D Mohammad. उसके बाद मुझे अपनी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, लास्ट का मुझे अपनी ईयर डालनी होगी, तो उन्नीस सौ छियानवे। जैसे मैं मोहम्मद उन्नीस सौ छियानवे डालकर ओपन करूंगा, यहाँ पर मेरा आधार कार्ड आप देख पा रहे हैं खुल चुका है। तो यहीं पर अगर आपका सिग्नेचर वेरीफाई होगा तो यहाँ पर आपका सिग्नेचर आ जाएगा। अभी मेरा सिग्नेचर वेरीफाइड नहीं है, यहाँ पर लिखकर भी आ रहा है सिग्नेचर नॉट वेरीफाइड. तो इस तरीके से यहाँ पर शो कर जाएगा, क्वेश्चन मार्क आ जाएगा कि आपका जो है सिग्नेचर यहाँ पर वेरीफाई नहीं है, इसलिए सिग्नेचर अभी नहीं आया है। तो आपको अपना ये नया वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना है। आप देख पा रहे हैं पूरा आधार नंबर यहाँ पर दिया गया है। अब उसके बाद यहाँ पर दोस्तों कुछ आपको नोट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर कुछ नोट देखने को मिलेगा। तो नोट में लिखा हुआ है आधार पहचान का प्रमाण है, नागरिकता या जन्मतिथि का नहीं। तो अगर आप अपने आधार कार्ड को अपनी नागरिकता या फिर जन्मतिथि का प्रमाण समझ रहे हैं तो आपका जन्मतिथि या फिर नागरिकता का प्रमाण नहीं है आपका आधार कार्ड, बस आपकी पहचान का प्रमाण है आधार कार्ड। अब आप अपने यहाँ पर क्यूआर कोड को स्कैन करके भी अपने आधार कार्ड को कहीं से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर कहीं पर भी अपने इस क्यूआर कोड को लगा सकते हैं बहुत आराम से। यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे नोट देखने को मिलेंगे जो इंपॉर्टेंट नोट है, तो आप यहाँ से अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे किस तरीके से आपको अपना नया वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना है, सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड करना है। अगर आपने अपना आधार कार्ड नया वाला डाउनलोड कर लिया हो और दोस्तों आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से आपको अपना आधार कार्ड का पीडीएफ फाइल का पासवर्ड डालना है। जो भी आपका नाम होगा उसका फर्स्ट नेम आपको कैपिटल में डालना है और आपकी डेट ऑफ बर्थ की जो लास्ट ईयर होंगी 1999, 1996, 2000, 2001 जो भी होगी आपको वो डालकर अपने पासवर्ड को कंप्लीट करके अपनी पीडीएफ फाइल को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे किस तरीके से आप अपने नए वाले आधार कार्ड को, सिग्नेचर वाले आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने अपना सिग्नेचर वाला आधार कार्ड डाउनलोड कर लिया हो इस वीडियो को देखकर तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। Mr TechEr चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you friends, thanks for watching.